नमस्कार सभी को, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज की वीडियो में अपन तीसरे चैप्टर का central idea पढ़ेंगे जिसका नाम है थिंक ऑफ ब्यूटी। और उससे पहले अपन दो central idea पढ़ चुके हैं। अगर दोनों का वीडियो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो वो दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से जाकर के विजिट कर सकते हैं। ठीक है, तो आज हम तीसरा central idea पढ़ रहे हैं और ये तीनों central idea very most important हैं। ठीक है, इससे अलावा हम central idea नहीं पढ़ाएंगे और क्वेश्चन पढ़ाएंगे, सिर्फ वही क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं यहाँ पे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो यहाँ पर सभी क्वेश्चनों की और सभी सब्जेक्टों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाते हैं। अगर अभी तक हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज से आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ने के लिए कुछ नहीं करना, नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है उसे दबाइए, साथ ही घंटे वाले आइकन को प्रेस कर लें, जिससे इस वीडियो में मतलब इस सीरीज में हम जब भी कोई वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलता रहेगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। जब भी कोई central idea लिखेंगे तो सबसे पहले आपको उसका नाम लिखना है, थिंक ऑफ ब्यूटी। ठीक है, और जिसके जो कवि हैं जॉन कीट्स हैं। ठीक है, उसके बाद central idea हेडिंग बनाएंगे, this central idea has been taken from the poem. This central idea यानी कि ये central idea has been taken लिया गया है फ्रॉम the poem, कविता से, या think of beauty, think of beauty का पोएम से लिया गया है। ये central idea किससे लिया गया है? थिंक ऑफ ब्यूटी नाम की जो कविता है उससे लिया गया है। कंपोज्ड बाय जॉन कीट्स, इसके जो रचयिता हैं, कंपोज्ड बाय मतलब इसके रचयिता हैं वो हैं जॉन कीट्स। ठीक है, इन this poem, इस कविता में the poet says that, यानी कि इस कविता में कवि कहता है कि, कवि कहता कि यहाँ तक सभी central idea एक जैसे रहते हैं। ठीक है, कोई सा भी central idea लिखो यहाँ तक एक जैसे रहते हैं, एक जैसे, इसमें कोई बदलाव नहीं करना। बदलना क्या है आपको? पोएम का नाम और कवि का नाम। ठीक है, जैसे कोई दोस-, दूसरा central idea आएगा तो उसका नाम यहाँ पे आएगा और उसके जो कवि हैं उसका नाम यहाँ पे आएगा। ठीक है, ऐसे ही लिखने हैं सभी central idea यहाँ तक। ठीक है, कवि कहता है कि, अब कवि क्या कहता है उसके आगे लिखना हमें। ठीक है, और पता है central idea में हम कविता का मेन थीम देखते हैं कि central idea में किस के बारे में बात हो रही है। ठीक है, उन्हीं को हमें कम शब्दों में लिखना है कि लेखक बताना क्या चाह रहा है। ठीक है, उस, उसी बात को central idea के अंदर लिखना है। इसका मतलब होता है कविता का मेन थीम। ठीक है, कि कविता, पूरी कविता का सार क्या है, उसी को कम शब्दों में हमें बताना है, दो लाइन चार लाइन में। ठीक है, कम से कम चार पांच लाइनें तो आपको लिखना ही है। ठीक है, चार पांच लाइनें मैंने लिखी हैं तो आपके जो आप कॉपी में लिखेंगे तो इसमें कम से कम छः सात लाइनें भरी जाएंगी। ठीक है, तो इतना ही आपको एग्जाम में लिखना है। ठीक, स्टार्ट करते हैं। The happiness provided by a beautiful object, यानी कि जो ब्यूटीफुल यानी कि जो सुंदर वस्तुओं से हमें, अ, खुशी या प्रसन्नता मिलती है, ठीक है, नेवर फिट्स, वो कभी क्या नहीं होती है, अ, मतलब नष्ट नहीं होती है, वो कभी फीकी नहीं पड़ती है। ठीक है, बट मॉडिफोल्ड यानी कि और ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है, हमें बढ़ कर के प्राप्त होती है। When it comes to our mind, यानी कि जब भी वह हमारे, आ, मतलब विचार या उसका विचार हमारे मन में आता है, जब भी उसका विचार हमारे मन में आता है तब वो कई गुना बढ़ जाती है, इसका मतलब ये है, ठीक है। उसके बाद है therefore a thing of beauty is a joy और फॉरएवर, ठीक है, फॉरएवर इसका मतलब है इस प्रकार एक वस्तु सदा के लिए आनंद का स्रोत बन जाती है, मतलब कोई भी वस्तु हमेशा के लिए आनंद का स्रोत बन जाती है। तो I hope आपको ये central idea समझ में आया होगा, ठीक है। और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो सके। और चैनल फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, ठीक है। Thanks watching for video.